साल दोहजार बारा में ZTV पर टेलीकास्ट वा शो सपने सुहाने लड़कपन के शो को दर्शकों ने खुब पसंद किया था क्योंकि इसमें रचना और गुंजन का किरदार निभाने वाली आक्ट्रिसस ने दो बहनों के रूप में बेहत अच्छा बॉंड शेयर करते हुए जम कर अपना कमाल दिखाया था और एक दूसरे के सपोर्ट में रहकर वो दर्शकों की फेवरिट आक्ट्रिस बन गई थी आज की इस वीडियो में हम आपको दोनों आक्ट्रिसस की आज की चेंजिंग लाइफ से रूबरू कराएंगे पर पहले आप हमारी इस वीडियो को लाइक जरूर कर दें पहले बात करें शो में रचना बन कर सभी का दिल जीतने वाली आक्ट्रिस की तो उनका पूरा नाम महिमा मकवाना है जिनका जन्म 5 अगस्त 1999 को मुंबई महराष्ट में हुआ था और वहीं से ही इनकी सारी पढ़ाई भी कम्प्लीट हुई थी बात करें इनके अभिने करियर की तो इन्होंने 10 साल की उमर में ओडिशन देने शुरू कर दिये थे और इनका फर्स डेब्यू सीरियल साल 2008 में मोहे रंग दे था जिसमें इन्हें सफलता नहीं मिली जिसके बाद इन्होंने और भी कई सारे सीरियल में ट्राय किया था जैसे कि C.I.D., आहट, मिले जब हम तुम लेकिन इन्हें अपनी असली पहचान जहांसी किरानी शो में बाल कलाकार के रूप में मिल गई थी और इन्होंने अपने सीरियल सपने सुहाने लड़कपन के में तो चारचान लगा दिये थे इतना ही नहीं, ये तो साउत की फिल्मों में भी काम कर चुकी है और अब इन्होंने साल 2021 में आई फिल्म अंतिम में फिर्स्ट बॉलिवुड डेब्यू भी कर लिया है वहीं बात करें इनके बदले हुए हालातों के बारे में तो जहां ये शो में रचना के खूबसूरत किरदार में साधारन सी लड़की बन कर नॉर्मल सूट साड़ी पहने हुए लंबी सी चोटी बांधे बिना मेकप के काफी पतली दुबली और सावली नज़राई थी वहीं आज अपनी 23 साल की उम्र में काफी modern और stylish हो गई हैं और अब काफी bold dresses, jeans, top carry करते हुए अपने सुनहरे बालों के साथ light make-up में काफी गोरी चिट्टी दिखाई देती हैं बात करें इनकी personal life की तो आज ये अपनी 23 साल की उम्र में सिंगल रहते हुए अपने निजी जिन्गी में खुश हैं दूसरी तरफ बात करें गुंजन का किरदार निभाने वाली actress की तो उनका असली नाम रूपल त्यागी है जिनका जन्म 5 अक्टूबर 1989 को मुंबई महराष्ट में हुआ था और वहीं से ही इनकी सारी पढ़ाई complete हुई है बात की जाए इनके acting career की तो इन्होंने choreographer होने के साथ साथ साल 2009 में आए टीवी शो हमारी बेटियों का विवास से टीवी पर first debut किया था और इसी शो में इन्हें मंशा के रूप में अपनी असली पहचान मिली थी जिसके बाद इन्हें दिल मिल गए और एक नई छोटी सी जिन्दगी जैसे कई शोज मिले मगर सबसे बड़ी सफलता तो इन्हें गुंजन के रूप में सपने सुहाने लड़कपन के से ही मिली थी और इस शो के जरिये इन्होंने साथ वे आसमान को चूलिया था जिसके बाद इन्होंने तकरीबन 12 टीवी शोज में अभिने किया अगर बात की जाए इनके चेंजिंग लाइफ की तो जहां शो में गुंजन के किरदार में कभी जीन्स कुर्ती पहने हुए तो कभी सूट डाले हुए छोटे बालों के साथ मोटी तगडी और गोरी चिट्टी नजर आई थी वही आज अपनी 32 साल की उमर में पहले से बहुत पतली पर फिट दिखाई देती है और काफी गोरी चिट्टी नजर आने के साथ ये हर टाइब के वेस्टन ड्रेसेस भी कैरी करती है बात की जाए इनकी परसनल लाइफ की तो आज अपनी 32 साल की उमर में भी सिंगल है आप हमें अपनी राय कमेंट करके जरूर बताएं साथ ये ऐसी दमदार खबरे पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें